गाइस अगर आप मोबाइल लेने की सोच रहे हैं तो टॉप फाइब मोबाइल सेंडर 15,000 रुपीज और इसके बाद एड दी अड़ वीडियो मैं आपको कुछ अनुरेबल मेंशन भी करूंगा लाइक 15-16,000 रुपीज पेंड करेंगे तो इन सबसे बेटर आप्शन वो भी रहेका उसमें तो ऐसे में सबसे पहला मोबाइल लिस्ट पर आता है वीवो जेड वन प्रो तो वीवो जेड वन प्रो इसलिए क्योंकि देखिए इसका दामत बहुत ही कम हो चुका है और यहां पर आपको स्नाप्ट्रेगन 712 AI का प्रोसेसर मिलता है इस इन सारे कैटेगरी का F1.78 अपरचर है तो सबसे बेस्ट आपको लो लाइट कंडिशन में भी पिक्चर्स मिलनी चाहिए वीवो जेड वन प्रो से हाला कि बहुत पॉपलर भी हुआ है वीवो जेड वन प्रो तो ऐसे में सबसे पहले लिस्ट पर आता है इसमें आपको 18 वैट्स का फास्ट चा फास्ट चार्जिंग भी है, रिवर्सेबल आपको चार्जिंग सपोर्ट भी करता है वाया OTG तो सारे फीचर्स इन्नों हने कवर कर दिया है वो आपको अभी मिल रहा है 12,990 तो जल्दी से आप फटा-फट अगर मोबाइल लेना चाहते है टॉप मोबाइल इन सारे सपोर्ट हो तो आजकल एस्पेशली क्रोम ब्राउजर पर अगर आप अमेजन का प्राइम वीडियो देखना चाहते है नेट्फिक्स का HD कंटेंट देखना चाहते है तो डिजिटल राइट मैनेजमेंट जो प्रोटेक्शन रहता है वो लेवल सपोर्ट करना चाहिए मोबा सब्सक्राइब में तो आज ही आज ही आलडर किया हूं तो 14,999 रुपीज है 6GB 64GB वेरियन्ट है इसका 64 मेगापिक्सल का कैमरा है अल्टर वाइट कैमरा है पोट्रेट के लिए का लग डप सेंसर वाला कैमरा है तो मीडिया टेक हिलियो जी नाइंटी चिपसेट यहाँ पर 18 वाइट्स फास्ट चार्जिंग भी है 6.53 इंच HDR डिस्पले मिलता है आपको स्क्रीन और 20 मेगापिक्सल का अर्टिफिशल इंटलिजेंस का सेल्फी कैमरा है यहाँ पर सारे के मोबाइल जो भी लिस्ट में है ट्रिपल स्लाट है मतलब की दो डियोल सिम डाल सकते है और वि फोड़ा फास्ट मल्टि टास्किंग के लिए अगर चाहते है तो 14,999 मतलब की 15,000 में आपको मिलता है Realme 5 Pro अगेन हिट मोबाइल तो इसमें 6.3 इंच का डिस्पले है Snapdragon 712 latest processor again, selfie के लिए आपको 16MP at f2.0 and primary camera जो है f1.79 अपरचर वाला यहां पर भी 48MP का है 8MP का अल्टरवाइट कामरा, 2MP macro as well as 2MP for depth sensor तो 435 mAh आपका बैटरी भी है Realme 5 Pro का मैं review बना चुका हूँ आप देख सकते है में original पर तो review में मैं कहा था कि बहुत ही बड़ीया mobile है gaming के लिए हो या multitasking के लिए तो इन सारे चीज़ को देखेंगे तो Realme 5 Pro एक best buy भी है under 15,000 जस्ट क्या है कि इसका service जो है बहुत होड़ा आप skeptical हो सकते है अगर आप ऐसे में देख रहे तो obviously Redmi Note 8 Pro buy कर सकते है या फिर Vivo Z1 Pro एंड लिस्ट पर फोर्थ बनाता है Samsung की तरफ से M30S जो latest mobile है वो भी बहुत ही बड़िया launch किया है 14,000 रुपेस 13,999 को 4GB 64GB variant मिलता है 48MP का F2.0 aperture का है main camera 8MP ultrawide camera 5MP का depth sensor है selfie के लिए 16MP F2.0 तो यहाँ पर जो इसका highlight feature है 6000 mAh का battery इसलिए monster series कहा जाता है M series को 6000 mAh battery super steady 4K video recording मिलता है मतलब 4K अगर आप video shoot कर रहे है तो steady आपको digital stabilization मिलता है यहाँ पर थोड़ा disappointing चीज है कि 15 watts का charging है दूसरे सारे mobiles like 18 watts charging and flash charge book flash charge support करता है Realme 5 Pro बहुत ही fastest charge मैं कहूंगा Realme के तरफ से तो ऐसे मैं Samsung offer कर रहे हैं सिर्फ 15 watts का charging थोड़ा disappointing है खर कोई बात में Super AMOLED screen मिलता है 6.4 inch का तो यह सारा चीज आपको 14,000 रुपीज में मिल रहा है तो अगर आप Samsung brand की तरफ देख रहे है तो M30S definitely good bye लिस्ट पर अगला आता है Redmi Note 7 Pro अलरेड़ी popular model 48 megapixel main camera है F1.79 aperture 5 megapixel का depth sensor के लिए है तो 13 megapixel का selfie camera में मिलता है आपको 6.3 inch का screen है quick charge support है Snapdragon 675 still a good processor तो एक बचत की price में अगर आप देख रहे है तो like 12,000 रुपीज में आपको Redmi Note 7 Pro मिल रहा है तो it's again a good bye अलरेड गैस तो 5 mobiles मैंने बता है यहाँ पर मैं कुछ honorable mentions दूँगा Realme XT का भी है बहुत ही बढ़ीया pricing में चल रहा है वो भी देख सकते है Realme brand की तरफ से अगर वो नहीं देखना चाहते है तो आपको मिलता है Vivo Z1X again Vivo की तरफ से सबसे best mobile क्योंकि हाँ पर 22.5 watts का flash charge मिलता है Vivo की तरफ से बहुत ही fast charging है और उसके साथ Super AMOLED screen भी है 6.38 inch का उसके साथ Snapdragon 712EI latest processor भी है 48MP का main camera, 8MP ultra wide camera है, 2MP का depth sensor and selfie के लिए 32MP तो है ही तो 6GB, 64GB variant आपको मिल रहा है 16,990 मतलब की 15,000 का अगर देख रहे है तो 2,000 रुपिस ज्यादा पे करना पड़ेगा आपको लेकिन I think it's totally worth the money, fast charging है, Super AMOLED screen है और जो सारे अलग features जो Vivo Z1 Pro offer करता था ये सारे features यहाँ पर भी उपलब्ध है तो next one list पर आता है Poco F1, Snapdragon 845 का अभी भी बहुत ही powerful processor है तो ऐसे में Poco F1 mention करना ही पड़ता है तो ये भी I think around 16-17,000 रुपिस में मिल रहा है आपको 6GB 128GB variant वाला तो यहाँ पर आपको RAM भी बढ़िया है storage भी बढ़िया है और उसके साथ जो camera offer करता है Poco and even the home screen like उनका जो operating system है बहुत ही बढ़िया है Poco का तो I think one of the best by like 16-17,000 रुपिस में तो अगर Poco F1 बहुत ही पुराना लग रहा है आपको तो यहाँ पर OPPO K3 है latest launch ये भी Super AMOLED screen है 6.5 इंच का huge display Super AMOLED का है 710 Snapdragon processor भी है Wook flash charge है बहुत ही fast charging थोड़ा मुझे disappointing लगा बैटरी में क्योंकि Super AMOLED screen है 3765 mAh का बैटरी है तो यह थोड़ा disappointing अगर यह चोड़ेंगे तो बहुत ही बढ़िया यह भी mobile device है लिस्ट पर आखरी honorable mention है Samsung का A50 तो अल्रेडी launch हो चुका है कुछ दिन भी हुआ है 4GP 64GB variant 25 megapixel का जो camera है बहुत ही बढ़िया है ATF 1.7 अपर चल प्लस 5 megapixel का depth sensor है 8 megapixel का ultrawide camera है ही तो यह थे mobile top 5 list मनें बताया है तो इन साब में अगर येक मुझे खरिदना हो तो I'll go for Redmi Note 8 Pro अगर flash sale में आपको नहीं मिल रहा है तो you can buy Samsung का M30s अगर Samsung का M30s भी आपको पसंद नहीं तो definitely Vivo Z1 Pro is the one to pick for तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो if you guys hit that like button share कीजे आपने friends के साथ तो आप कौन सा mobile लेने की सोच रहे है let me know in the comment section down below और इसका latest updated pricing my link देता हूँ description में तो yeah guys मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए take care everyone, bye bye हूँ